Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. भारत की राज्य व्यवस्था में आज हम लोग बात करेंगे निर्वाचन में मतदान प्रक्रिया और ईवीएम चुनाव का पर्यवेक्षण मतगणना के बारे में। मतदान प्रक्रिया। मतदान गुप्त होता है। सार्वजनिक स्थलों पर मतदान केंद्र स्थापित किए जाते हैं, जैसे विद्यालय या सामुदायिक भवन तथा अधिक अधिक से अधिक मतदाता अधिकार का प्रयोग करें। यह सुनिश्चित करने के लिए कि निर्वाचन आयोग यह सुनिश्चित करने की कोशिश करता है कि प्रत्येक मतदाता से मतदान केंद्र की दूरी दो किलोमीटर से अधिक नहीं हो। साथ ही किसी भी मतदान केंद्र में पंद्रह सौ से अधिक मतदाता नहीं आए। मतदान केंद्र में प्रवेश करते ही मतदाता का नाम मतदाता सूची में देख मिलाकर उसे एक मतदान पत्र प्रदान पत्र प्रदान किया जाता है। मतदाता अपने पसंद के उम्मीदवारों के चुनाव चिन्ह पर या उसके पास मोहर लगाता है। यह कार्रवाई मतदान केंद्र में ही एक अलग छोटे से कक्ष में होती है। मोहर लगाने के बाद मतदाता मतपत्र को छोड़ मोड़कर एक साझी मतपेटी में पीठासीन अधिकारी तथा मतदान एजेंटों के सामने डालता है। चिन्ह लगाने की इस प्रक्रिया से मतपत्रों को मत पेटी में वापस निकाले जाने की संभावना जाती रहती है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में निर्वाचन आयोग मतपत्रों के स्थान पर एक से अधिक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम का उपयोग कर रहा है। 2003 में सभी राज्य चुनावों और उपचुनावों में ईवीएम का उपयोग किया जा गया है। इस प्रयोग की सफलता से उत्साहित होकर निर्वाचन आयोग ने 2004 में लोकसभा चुनाव में केवल ईवीएम का उपयोग किया। 10 लाख ईवीएम इसके लिए उपयोग में लाए गए। ईवीएम यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यह एक सरल इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है। मतपत्रों के स्थान पर मतों का रिकॉर्ड करने में उपयोग किया जाता है। पारंपरिक मतपत्रों की प्रणाली की तुलना में ईवीएम में निम्नलिखित लाभ हैं। पहला, ईवीएम से अवैध और संदेहपद मतों की संभावना समाप्त हो जाती है, जो कि चुनाव से जुड़े विवादों तथा चुनाव याचिकाओं का प्रमुख कारण रहा। इससे मतगणना की प्रक्रिया आसान और द्रुत हो जाती है। इसका उपयोग से कागज़ की खपत बहुत कम हो जाती है और जिसका सीधा पर्यावरण पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसकी छपाई की लागत बहुत कम हो जाती है क्योंकि इस प्रक्रिया में प्रत्येक मतदान केंद्र में केवल एक मतपत्रों की ही आवश्यकता रह जाती है। चुनावों का पर्यवेक्षण। चुनाव आयोग की बड़ी संख्या में पर्यवेक्षकों की नियुक्ति करता है, जो कि यह सुनिश्चित करते हैं कि मतदान स्वतंत्र तथा निष्पक्ष ढंग से कराए गए और लोगों ने अपनी पसंद का उम्मीदवार चुना। चुनाव खर्च पर्यवेक्षक उम्मीदवार और दल के चुनाव खर्च की निगरानी करते हैं। मतगणना।
जब मतदान संपन्न हो जाता है तो चुनाव अधिकारी तथा पर्यवेक्षक की देखरेख में मतगणना की प्रक्रिया आरंभ होती है। मतगणना समाप्त होने के पश्चात चुनाव अधिकारी सबसे अधिक मत पाने वाले उम्मीदवार का नाम विजयी उम्मीदवार के रूप में घोषित करते हैं। लोकसभा चुनाव फर्स्ट पास्ट द पोस्ट पद्धति के अनुसार कराए जाते हैं। देश को चुनाव क्षेत्रों के रूप में अलग अलग भौगोलिक क्षेत्रों में विभाजित किया कर दिया जाता है। मतदाता एक उम्मीदवार के लिए एक मत देते हैं और सबसे अधिक मत पाने वाले उम्मीदवार विजयी घोषित किए जाते हैं। राज्य विधानसभा चुनाव में भी लोकसभा चुनावों की तर्ज पर ही होते हैं, जिनमें राज्यों और संघ शासित प्रदेशों को एकल सदस्य चुनाव क्षेत्र में विभाजित किया जाता है। जन माध्यमों में कवरेज चुनावी प्रक्रिया को अधिक से अधिक पारदर्शी बनाने के लिए जन माध्यमों यानी मीडिया को चुनाव प्रक्रिया के कवरेज के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। तथापि मतगणना, मतदान की गोपनीयता को बनाए रख जा, रखा जाता है। मीडिया कर्मियों को मतदान केंद्र पर पहुँचाने के लिए विशेष पास दिए जाते हैं ताकि वे मतदान प्रक्रिया का कवरेज करें तथा मतगणना पत्रों में भी मतगणना पूरी प्रक्रिया का संज्ञान लें। चुनाव याचिका, कोई भी चुनावकर्ता अथवा उम्मीदवार चुनाव याचिका दायर कर सकता है यदि उसे यह विश्वास हो कि चुनाव में कदाचार हुआ है। चुनाव याचिका एक समान सिविल याचिका नहीं होती, बल्कि इसमें पूरा चुनाव क्षेत्र संलग्न होता है। चुनाव याचिका की संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय में सुनवाई होती है। यदि शिकायत सही पाई गई तो निर्वाचन क्षेत्र में दोबारा चुनाव कराए जा सकते हैं। Thanks for watching and sharing.